फाइनली दोस्तों आज आपके सामने है 2023 की लेटेस्ट मॉडल मारूती सुजू की ओल्टो केटेन का VXI CNG वाला वेरियंट है इस VXI CNG वेरियंट में आपको इंटिरियर और एक्स्टिरियर में क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं कितना देती है क्यों यह गाड़ी वैलूफोर मनी है सबसे पहले अगर हम इसके प्राइस के बारे में बात करें तो ऑल्टो के टेन VXI CNG की एक्सोरूम कीमत है 5,94,000 और इसकी एप्रोक्स ओन रोड कीमत है 6,6,000 स्टार बर्स्ट मॉटर्स मारूती सुजुकी शोरूम मध्यमगराम कॉलकता में सबसे पहले फ्रेंट प्रोफाइल के अगर हम बात करें तो यहां पर आपको मिलता है सुजुकी का लोगो और आपको मिलती है हनी कॉम पैटर्न पर आधारित ब्लैक कलर की ग्रिल और यहां पर आपको मल्टी रिफ्लेक्टर हेलोजन हेडलाइट और साथ मैं आपको हेलोज के बॉनट के निचले वाले इस वाले हिस्से में देखेंगे तो यहां पर आपको इंसुलेशन देखने को नहीं मिलेगी बागी इंजन का यह जो पीछे वाला हिस्सा है यहां भी आपको इंसुलेशन देखने को नहीं मिलती है इंजन और पावर की अगर हम बात करें तो इसम मेक्स टॉर्क है 82.1 एक एनेम का 3400 पर इस गाड़ी का टर्निंग रेडियस है 4.5 मीटर का और पेट्रोल में ये गाड़ी आपको 24 किलोमीटर प्रति लीटर का आसानी से मायलेज निकाल कर दे देती है जो कि मारूती क्लेम करती है रियर प्रोफाइल की अगर हम बात करें तो पीछे में आप देखेंगे यहां पर आपको मिलता है हाई माउंट स्टॉप लेंप हैलोजन में सी एंजी की ब्रांडिंग आपको मिल जाती है पीछे वाले मिरर के उपर में कोई भी डी फागर और यहां पर आपको वाइपर नहीं मिलेगा सुजुकी का 3D में लोगो दिय है बाकि यहां पर आपको अल्टो के 10 की 3D में क्रोम के साथ वैजिंग मिलती है सी सिगनेचर हैलोजन टेलाइट आपको देखने को मिलेगी कुछ भी एलीडी डियारल जैसा देखने को नहीं मिलेगा पीछे वाले बंपर के उपर में आपको दो रिवर्स पार्किंग सेंसर देखने को मिल जाते हैं तो दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं गाड़ी का जो बूट है वो मैंने ओपन करके आपको दिखा दिया है अगर आप इसमें पैट्रॉल वाले वेरियंट में जाते हैं उसमें आपको 214 लीटर का बूट मिल जाता है लेकिन इसमें आपको स्लेंडर में आराम से 9-10 kg गैस आ जाएगी अगर माइलेज की बात करें तो कंपनी क्लेम करती है कि यह जो गाड़ी है वो एक किलो सी एंजी में आपको 33 का माइलेज निकाल कर दे देगी अगर आप इसका पूरा स्लेंडर फिल करा लेते हैं 9-10 kg तक तो यह पूरे स्लेंडर म मैं आपको लगवक्त 270 से लेकर 300 किलो मीटर तक का हाइस्ट माइलेज एक फुल सलेंडर में निकाल कर दे सकती है अभी मैं आपको दिखाता हूं इस गाड़ी का सेगंड रो इंटिरियर तो यहाँ पर आपको रियर वाले जो मिरर मिलते हैं वो मैनौली मिलेंगे बाकी यहा आप इसको निकालना चाहते हैं तो यह जो पीछे वाली seat आपकोफो करनी पड़ेगी डावन करनी पड़ेगी तो यहां से आप इसके nut को खोलकर आसानी से tire को निकल सकते हैं दूसरी बात है आपर आपको थोड़ा बहुत इतना तो space मिल जाता है जिसमें आप अपने थोड़े बहुत carry back को आसानी से carry कर पाएंगे दूस्तो बाकी rear में आपको काफी अच्छा है आपर आपको space भी मिल जाता है जैसा कि यहां से आप इस गाड़ी के इंटिरियर को देख सकते हैं जैसा कि यह ओल्टो केटेन है तो यह जो गाड़ी है वो पुरानी वाली ओल्टो 800 से देखने में डाइमेंसन्स के साफसे काफी बड़ी नजर आती है इस गाड़ी का जो C-Pillar है B-Pillar है और जो A-Pillar है वो पूरा का पूरा है यहांपर आपको बॉड़ी कलर में मिलता है साथ में आपको दोर हैंडल भी बॉड़ी कलर के देखने को मिल जाते हैं और फेंडर के उपर में हेलोजन टाइप का टर्न इंडिकेटर दिया गया है अगर हम इसके टायर के साइज की बात करें तो यहां पर आपको 145,888,13 का यहां पर आपको डिस्क और रियर में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलती है यहां पर आपको ग्रांड क्लिरेंस मिल जाती है अगर हम इसके और वियम की बात करें तो आपको ब्लैक कलर के नॉन फोल्डेवल यहां आपको वार्वियम मिलते हैं लेकिन आप इनको अंदर की साइड से मैन्वाली अडजस्टमेंटी कर पाएंगे बात करें गाडी के फरेस क्या प्रक्शन का एक स्टीकर दिया गया आप इसको सावधानी पूरवक पढ़ सकते हैं बाकि नीचे मैं एक लीटर की पानी की बॉटल को रख सकते हैं और आपको थोड़ा से इसपेस औरहां वी आपको तोड़ा साइस मिलता है आगे और पीछे कर सकते हैं मैं आपको seat height adjustment देखने को नहीं मिलेगा यहां से आप इसके पीछे वाले boot को open कर बाएंगे यहां से आप इसके fuel के cap को open कर सकते हैं यहां पर आप एक चीज नोटिस करेंगे यहां पर एक CNG और fuel का एक extra button दिया गया है अगर आप इसको fuel में चलाना चाते हैं तो प्रेस कर सकते हैं आप इसको adjustment नहीं कर पाएंगे इस काड़ी में आपको दो airwag मिल जाते हैं एक airwag यहां पर है दूसरा airwag वहां पर आपको मिल जाता है सुजुकी का logo है steering के उपर में कोई भी आपको control का button नहीं मिलेगा बागी यहां पर आपको headlight के control और left में आपको wiper के control मिलते हैं औरेंज कलर की लैट के साथ यहां पर आपको semi digital meter console देखने को मिल जाता है जिसके उपर में देखेंगे तो cng की warning की लैट यहां पर सो हो रही है जो indication करती है कि इसकी cng में अगर कोई भी खरावी आती है तो यह blink करने लगेगी बागी यहां पर speedometer मिल जाता है चोटी सी यह जो display में आप fuel और cng की warning को देख सकते हैं कि जो गाड़ी है वो आपकी अभी petrol में चल रही है या फिर cng में चल रही है यहां पर fuel gauge और सबसे ची बात इसमें आपको real time mileage indicator मिल जाता है distance to empty वाला features मिल जाता है सबसे पहले मैं गाड़ी को यहां से start कर देता हूँ clutch को दबा कर आप देख सकते हैं गाड़ी अभी start हो चुकी है और यह जो cng का button है आप इसको petrol में भी कर सकते हैं अभी यह petrol में दिखाई दे रही है आप देख सकते हैं दोबारा से मैंने button को प्रेस किया तो यह cng में आ गई तो यह आपकी choice है आप इसको किसमें चलाना चाहते हैं आप देख सकते हैं बहुत ज्यादा दवाने पर नहीं दव रहा है और यहां पर आपको चार एसी के वेंट मिल जाते हैं एक दो तीन और यहां पर चौथा यह रहा और इसमें आपको company fitted music system भी देखने को मिल जाता है बार से आपको लगवाने की जरूवत नहीं है अगर और आप का बटन बाकि नीचे में आपको फ्रेंट के दो पावर विंडो के बटन मिल जाते हैं लेकिन मुझे अनकमफरेटिबल लगते यह वाले जो वटन है वो company को जो है वो विंडो के साड में देने चाहिए थे और सेंटर में आपको जो है वो मिल जाता है है जार का आप देखने को मिलेगा यह है इसकी जो है वो ब्रेक हैंड की नॉप और यहां भी आपको थोड़ा सा स्पेस देखने को मिल जाता है पीछे वाले पैसेंजर के लिए इसमें आपको जो है वो वैनिटी मिरर नहीं मिलते हैं दौनों ही सन वाइजर में जो की ब्लैंक है और आपको LED लेंप देखने को मिल जाती है नाइट में यूज करने के लिए वागी यह है इस गाड़ी का RBM Rear View Mirror तो सबसे नेगटिव बात तो मुझे इस गाड़ी की यह लगी कि पीछे में पीछे वाले पैसेंजर के लिए कोई भी यहां पर आपको लाइट वगेरा देखने को नहीं मिलती है दोस्तों तो दोस्तों अगर आप कौलकता हावडा हुगली आसपास से हैं और मारूती सुझुकी की कोई भी गाड़ी खरीदना चाते हैं या फिर आप इन गाड़ियों की टेस्ट राइड लेना चाते हैं तो आप स्टार बस्ट मॉटर्स मारूती मद्यम ग्राम वाले कौलकता सुरूम में विजट कर सकते हैं अब आपको मारूती सुझुकी की सारी गाड़ियां मिल जाएंगी अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें कमेंट करें सेयर करें और देव MTR चैनल को करते हैं और टो के टेन वी एक्साइएंजी की तो कमेंट में अपनी सीटी का नाम बता देना मैं आपको रिपलाई करके बता दूंगा थैंक्यू दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में